Welcome to all and अगर आप नए हैं तो हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें, ताकि आपको देखिए अच्छे अच्छे वीडियोस यानी अलग-अलग कंपनी के हम बनाते रहते हैं। और जो सबसे ख़ास बात है कि गुमराह नहीं करते। अगर हम वीडियो बनाया है तो हमने वहाँ पे थंबनेल पे उस कंपनी का नाम मेंशन कर देते हैं, चाहे पीवीआर का हो, चाहे मुथूट फाइनेंस हो, चाहे टीवीएस सुजुकी हो, चाहे मदरसन सुमी हो, इस तरीके से थंबनेल पे ही मेंशन है। तो आपका जो फेवरेट स्टॉक हो, आप वीडियोस में जाके आप अपने उस फेवरेट स्टॉक या कंपनी के बारे में वर्तमान स्थिति जो भी सामंटेन मतलब उस समय के समसामयिक करंट फाइनेंशियल या रिजल्ट्स या उस कंपनी की स्थिति रही होगी, उसकी ज़रूर सूचना आपको यहाँ पे मिल जाती है, उसकी डिटेल्स यहाँ पे मिल जाती है। तो आज मैंने देखा कि आ, हमारे जनरली हर वीडियोस जब मैं पोस्ट करता हूँ तो उसमें एक दो कमेंट्स ऐसे रहते हैं जिसमें लोग पूछते हैं कि सर हम आप कौन सी वेबसाइट में सारी चीज़ें देखते हैं, हमें बताइए। तो देखिए वेबसाइट्स तो बहुत सारी हैं, बहुत सारी वेबसाइट्स हैं जिन पे अलग-अलग इन्फॉर्मेशन कंपनी के बारे में या शेयर प्राइस के बारे में या स्टॉक के बारे में मिल जाती है। लेकिन कुछ बेसिक साइट्स हैं जिन पे आपको काफ़ी चीज़ें उपलब्ध मिल जाती हैं। पहली तो आ, मैं कहूँगा कि एनएससी और बीएसई, एनएससी इंडिया, अगर जिस कंपनी के बारे में आप जानना चाह रहे हैं, जिस स्टॉक के बारे में जानना चाह रहे हैं, तो देखिए एनएससी इंडिया की साइट है, आ, इसमें भी सारी जानकारी उपलब्ध होती है। जो हमारे स्टॉक एक्सचेंज हैं, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज और बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, तो नेशनल स्टॉक एक्सचेंज में भी आप जो कंपनी लिस्टेड है, जनरली कंपनी क्या होती है कि दोनों स्टॉक एक्सचेंजेस पे लिस्टेड होती हैं। कुछ कंपनियां होती हैं सिर्फ बीएसई पे ही लिस्टेड होती हैं, एनएससी पे नहीं होती, तो वो भी ध्यान देना पड़ता है। तो जैसे मान लीजिए उदाहरण के लिए एनएससी पे आपने सर्च किया ashok leyland, लीलैंड कंपनी है ना, तो ये देखिए यहाँ पे आ गया। आप इसको आप क्लिक करेंगे तो ashok leyland की कंपनी के बारे में सारी डिटेल्स आ जाएगी आपको। इसके रिजल्ट्स भी मिल जाएंगे, यहाँ पे कंपनी के बारे में मिल जाएंगे, इसके स्टॉक प्राइस के बारे में मिल जाएंगे, इसके हाई ओपन क्लोज और साल का हाई लो भी दिख जाएगा, सारी चीज़ें इस साइट पे मिल जाएंगी। दूसरी साइट है बीएसई इंडिया, यहाँ पे अगर सर्च बार में अगर जाएंगे ashok leyland, अगर आपने सर्च किया और ऐसे कर दिया तो यहाँ पे उसके बारे में आ, सारी डिटेल्स आ जाएगी। ये देखिए ashok leyland का प्राइस और उसका हाई लो, उसका PE ratio, उसके उसके चार्ट्स और भी कुछ बेसिक चीज़ें जो आपको देखनी चाहिए, जैसे कि रिजल्ट्स भी देखिए यहाँ पे दिखा रहे हैं, इसके क्वार्टरली भी हैं और फाइनेंशियल ईयर 18-19 के ईयरली भी हैं। तो इस तरीके से आप नेट प्रॉफिट कैसा रहा, Earning per share किस कैसा है अभी, ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन कैसा है और कैश ईपीएस भी, फाइनेंशियल ट्रेंड कैसे हैं, यहाँ पे सारी डिटेल्स इनकी आपको मिल जाती है। तो कोई भी कंपनी आप सर्च करेंगे जो भी आपके फेवरेट हो लास्ट ट्रेडेड प्राइस हो, चाहे 52 वीक हाई एंड लो हो, सेल्स कैसी रही, इनकी प्रॉफिट आफ्टर टैक्स कैसा रहा, इक्विटी फेस वैल्यू कितने की है, तो ये डिटेल्स बीएसई इंडिया पे भी मिल जाएगी आपको और एनएसई इंडिया पे भी। दूसरी जो सबसे इंपॉर्टेंट साइट है जिसको मैं पसंद करता हूँ, मनी कंट्रोल। तो मनी कंट्रोल में चलिए, अगर आप किसी पर्टिकुलर स्टॉक के बारे में सर्च करते हैं तो, तो ठीक है, वो भी हम बताएंगे ashok leyland के बारे में। लेकिन यहाँ पे एक ये देखिए कॉलम है ऑल स्टेट्स। अगर बहुत सारी चीज़ें आपको शेयर बाजार के मार्केट के बारे में पूरे जानना है तो देखिए कैसा रहा। मान लीजिए आज तो रविवार, आज मार्केट बंद है, तो जो 16 अगस्त को कैसी कैसी स्थिति रही, तो यहाँ पे टॉप गेनर्स कौन रहे, तो येस बैंक दिखा रहा, power grid corporation, Maruti Suzuki, और, और भी जानना चाहेंगे तो मोर पे क्लिक कीजिए। इसी प्रकार टॉप लूज़र कौन-कौन से रहे जिन्होंने सबसे ज़्यादा उस दिन, आ, आ, टॉप लूज़र में थे, TCS, Vedanta, HCL Tech। और भी जानना है तो मोर पे क्लिक करेंगे तो सारी कंपनियों की डिटेल्स आ जाएगी। उसी तरीके से ओनली बायर्स या ओनली सेलर्स पे भी क्लिक करेंगे तो ऐसी कंपनी और ज़्यादा जानना है और भी कंपनियों तो मोर पे क्लिक कीजिएगा। उसी तरीके से most active stocks, intraday large deals, 52 week जिन्होंने साल का सबसे ज़्यादा लो बनाया उस दिन और हाई जो बनाया और लो बनाया तो यहाँ पे मिल जाएगी details. Price shockers, volume shockers, इस तरीके से यहाँ पे आएंगे तो स्टॉक मार्केट स्टेटिक्स में आएंगे, hourly gainers, hourly losers, stocks of 52 week high. तो यहाँ पे जो भी आपको जानना चाहे यहाँ पे आप जान सकते हैं क्लिक करके, जस्ट वन क्लिक इस तरीके से। और फ्यूचर एंड ऑप्शंस के बारे में भी यहाँ पे देखिए पूरा लगा हुआ है, जो भी आप जानना चाहें, top gainers, top losers, most active stocks. अब हम चलते हैं, मान लीजिए किसी स्टॉक के बारे में इस साइट के द्वारा मालूम पड़ता है, हम सर्च बार में जाएंगे, हालांकि आपको यहाँ पे नहीं दिख पा रहा है इस वजह से, ashok leyland हमने यहाँ पे सर्च किया, हाँ ये आ गया देखिए, और ये यहाँ पे खुल गया। तो ashok leyland के बारे में आ, मनी कंट्रोल के साइट पे हम क्या-क्या देख पा रहे हैं। ये हालांकि विज्ञापनों से भरी पड़ी, इसलिए थोड़ा सा इनके जो आगे पीछे होता रहता है इंटरनेट के द्वारा। यहाँ पे देखिए बीएसई पे लिस्टेड है, एनएसई पे लिस्टेड है, और 16 अगस्त का ही डेटा दिखा रहे हैं क्योंकि आज मार्केट बंद है। तो आप प्राइस, करंट प्राइस क्या है, सेक्टर क्या है, और ऑटो सेक्टर की कंपनी यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है, और कोड भी जान सकते हैं, बीएसई कोड क्या है इसका, एनएसई कोड क्या है ashok leyland, और साल का हाई और साल का लो साठ रुपये था, हाई बनाया था 135, वर्तमान प्राइस है जो उस दिन ट्रेड हुआ तिरसठ पे क्लोजिंग हुई इसकी, तिरसठ रुपये सत्तर पैसे। फिर हम आते हैं नीचे चार्ट पे, ashok leyland का यहाँ पे चार्ट है, तो एक साल के चार्ट है, एक दिन का, पाँच दिन का, वन मंथ का, तीन मंथ का, छः महीना, दो साल, फाइव ईयर्स। मान लीजिए आपको पाँच सालों के चार्ट देखना है कि प्राइस मोमेंट इनका कैसा रहा, अप डाउन अप डाउन, तो यहाँ पे इस पर आप क्लिक करेंगे तो खुल जाएगा। ये देखिए, तो पाँच साल पहले ये चौंतीस रुपये का था और हाई बनाया था, देखिए हाई एच का यहाँ ग्रीन निशान है 167, फिर उसके बाद से आपको पता ही है आज 63 के भाव पे ट्रेड कर रहा है। अगर आपको और जानना है तो मैक्स पे क्लिक कीजिए, और ये जो डी डी लिखा हुआ ये डिविडेंड है, इन्होंने डिविडेंड पे किया, जिसको बोलते हैं कंपनी जो अपना प्रॉफिट होता है वो निवेशकों के साथ शेयर करती है, कुछ देती है आपको लाभांश, जो कि टैक्स फ्री भी होता है एक पर्टिकुलर लिमिट तक। तो यहाँ पे कुछ एरर आ गया, खैर मैं फिर से ट्राई करता हूँ, मैक्सिमम चार्ट देखने की कोशिश करते हैं। तब तक हम चलते हैं। मान लीजिए अब ashok leyland के बारे में और आपको जानना है कि कंपनी क्या करती है, बहुत लोगों को पता होगा, बहुत लोगों को नहीं भी पता हो सकता है कि कंपनी क्या बनाती है ऑटो सेक्टर में, तो आप यहाँ पे सर्च कर सकते हैं, क्योंकि ये भी जानना बहुत ज़रूरी है। और उनकी वेबसाइट पे भी बहुत सारी चीज़ें <clears throat> उपलब्ध रहती हैं, जैसे कि उनके एनुअल रिजल्ट्स, क्वार्टरली रिजल्ट्स और कंपनी के बारे में बहुत सारी डिटेल्स रहती है, एम्प्लॉयज़, कस्टमर, सप्लायर्स और उनके प्रोडक्ट्स के बारे में कि कंपनी बनाती क्या है। तो आपको पता ही है कि ट्रक, बसेस और कमर्शियल व्हीकल्स ये बनाती है। इनके बारे में भी यहाँ पे आप उनके साइट पे पढ़ सकते हैं, कौन एमडी हैं, कितने एम्प्लॉयज़ हैं, सारी डिटेल्स रहती है यहाँ पे। और मैं फिर से यहाँ पे, हाँ अभी फाइव ईयर्स से किसी टेक्निकल वजह से नहीं खुल पा रहा, लेकिन देखिए यहाँ पे सारी डिटेल्स आ जाती हैं कि 2019 तक का यहाँ पे चार्ट दिख जाता है। अगर आपको एडवांस चार्ट पे जाना है तो एडवांस चार्ट पे भी जा सकते हैं। एडवांस चार्ट पे और अगर आप क्लिक करेंगे तो ऐसे खुलेगा। और हाँ, एडवांस चार्ट इस प्रकार से खुल गया। तो आपको जितने साल का भी देखना है, पाँच साल मैक्सिमम। और मान लीजिए आपको कंपेयर करना है रिटर्न वाइज, तो मान लीजिए आप ashok leyland और पा-, पाँच सालों पे हम क्लिक कर देते हैं, और अगर हमें जानना है कि ashok leyland और कंपेयर करते हैं, मान लीजिए by the way Maruti Suzuki से, मारुति, सुजुकी, मारुति सुजुकी इंडिया, तो इन दोनों के जो है पाँच सालों के रिटर्न कैसे रहे। तो यहाँ पे देखिए पाँच सालों का चार्ट दोनों का लग गया है। और जो ब्लू लाइन है ये, अ, स्काई ब्लू वो है ashok leyland की, और डार्क जो ब्लू है वो है मारुति सुजुकी की। तो चार्ट में अगर हम यहाँ पे देखते हैं तो हाई जो बनाया था इन्होंने यहाँ पे दोनों का जो है अगर देखा जाए तो यहाँ पे आने के बाद यानी पाँच साल तक में ashok leyland बयासी परसेंट के रिटर्न दिखा रहा है और मारुति सुजुकी एक सौ चौदह परसेंट के रिटर्न इस समय दिखा रहा है। यहाँ पे भी देख सकते हैं आप चाहें तो उस हिसाब से, तो यहाँ कर्सर आप घुमा सकते हैं। अगर आपको टेक्निकल चार्ट में भी जानना है तो यहाँ पे क्लिक कीजिए और आ, ये खुल रहा है। हाँ, तो इसी तरीके से आप अपने फेवरेट स्टॉक, किसी भी स्टॉक के बारे में जानना है जो भी लिस्टेड है, जो कंपनी लिस्टेड है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज पे या बीएसई पे, तो यहाँ पे देखिए कैंडल बन के आ जाती है। ग्रीन मतलब ये है ख़रीदारी हुई है, बाइंग हुई है, और रेड मतलब है उस दिन सेलिंग हुई है, तो सेलिंग प्रेशर ज़्यादा रहा है। तो यहाँ से इस तरीके से आप पूरे अपने स्टॉक के बारे में आ, किस प्रकार से किस दिन ऊपर नीचे खुला, मार्केट कैसे खुला, ऊपर कितने गया, किस पे क्लोज़ हुआ, क्या उस दिन लाल पे क्लोज़ हुआ यानी मतलब डाउन साइड हुआ, या फिर हरे पे क्लोज़ हुआ यानी कि उस दिन बाइंग ज़बरदस्त रही हुई। ये अब टेक्निकल कैंडल के द्वारा या फिर और भी बहुत सारे जो भी आपको पसंद है, धीरे धीरे आप इनसे सीख भी सकते हैं, जान भी सकते हैं आप अपने खुद से भी। और अगर हम फिर मनी कंट्रोल की साइट पे आगे बढ़ते हैं कि अब इसके मार्केट कैप और ईपीएस और PE ratio किस तरीके के हैं वो भी देख दिखा देते हैं हम आपको, कैसे उनको जानते हैं। अगर हम स्टैंड अलोन पे, ठीक है, थोड़ा सा क्षमा चाहेंगे कि वेबसाइट पे इतनी ज़्यादा कुकीज़, इतने ज़्यादा एड्स भरे पड़े हैं कि पेज जो है स्क्रॉल हो जाता है ऑटोमेटिक। हाँ, अगर मान लीजिए हम यहाँ स्टैंड अलोन पे इनके देखते हैं तो मार्केट कैपिटल है अठारह हज़ार छः सौ निन्यानवे करोड़ की और Earning per share है पाँच रुपये सत्तासी पैसे। और इस प्रकार से PE ratio जो है टेन पॉइंट एट फाइव का। P ratio price to earning generally हम अनुमान लगाते हैं कि कंपनी हमें सस्ते valuation पे मिल रही है या महंगे valuation पे। उसका एक ही सिंपल फंडा है कि आपको अगर जानना है, PE ratio भी निकालना है, तो आप जैसे 63 का प्राइस है इसका और 63 एक शेयर की कीमत है और इसकी जो एक शेयर की कमाई है 5.87, उससे आप डिवाइड कर दीजिए, यानी कि भाग दे दीजिए। अगर मैं हिंदी में कहूँ तो जब भाग देंगे तो आपको ये निकल के आएगा, यानी एक रुपये कमाने के लिए आपको इतना दस रुपये देना पड़ रहा है, टेन पॉइंट एट फाइव। और बुक वैल्यू क्या है? बुक वैल्यू वो है जैसे कि कंपनी की जो ओवरऑल जो वैल्यू वैल्यू है, अगर मान लीजिए उसको लिक्विडेट करते हैं, मान लीजिए उसकी कीमत लगाते हैं और उसको हम जितने भी शेयर कैपिटल है इनको उस पर प्रत्येक शेयर पे अगर हम डिवाइड करते हैं तो अट्ठाईस ट्वेंटी एट पॉइंट थ्री एट निकल के आती है। यानी इतना आपको कंपनी बिकने के बाद जो भी उसकी प्रॉपर्टी या जो भी उसकी असेट्स है उसकी जो बुक वैल्यू निकल के आएगी ट्वेंटी एट पॉइंट थ्री एट निकल के आएगी। इसी प्रकार से प्राइस टू बुक हम और भी किसी दिन आपको, क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, बहुत सारी जानकारी देने में, तो इस हिसाब से मैं अभी मोटा-मोटा आपको बता दे रहा हूँ। तो ऐसा भी ज़रूरी नहीं है कि पी इस हिसाब से सस्ता लग रहा है या पी महंगा लग रहा है। होता क्या है कि अभी पी प्राइस टू जो अर्निंग रेशियो है अभी फ़िलहाल अट्रैक्टिव लेवल पे आ चुका है, क्योंकि प्राइस जो है शेयर का वो डाउन हो चुका है और अर्निंग उसकी अभी इतनी है। मान लीजिए वो डबल हो जाए तो अर्निंग इतनी ही है, तो PE ratio उस हिसाब से निकाल सकते हैं आप कि पी महंगा है या आपको सस्ता मिल रहा है। और इंडस्ट्री पी है जो इसकी पीयर कंपनीज हैं, उनकी 16.29 निकल के आ रही है, तो इसका मतलब अपनी कम कॉम्पिटिटिव कंपनीज में ये उनके मुकाबले थोड़ा सा सस्ता है। इस तरीके से हम प्राइस टू अर्निंग देख सकते हैं। और ऐसा भी नहीं है कि प्राइस टू अर्निंग अगर नीचे है या कम है तो भी कंपनी बहुत valuation में, हमें कई और चीज़ें भी देखनी पड़ती हैं। जैसे मान लीजिए कि ऑटो सेक्टर है, तो पूरे ऑटो सेक्टर में ही ज़बरदस्त पिटाई हो रही है, क्योंकि गवर्नमेंट की तरफ से ऐसा भी कह दिया गया या मार्केट में इनके गाड़ियाँ नहीं बिक रही हैं, जो व्हीकल्स हैं वो नहीं बिक रहे हैं, या लोग ख़रीद ही नहीं रहे हैं, तो भी जब ख़रीदेंगे नहीं, जब सिंपल सी बात है, स्टॉक प्राइस कैसे घटता और बढ़ता है कि मान लीजिए कि आलू है, आपको सिंपल सिंपल तरीके से मैं समझाने की कोशिश करता हूँ बाज़ार में, और उस आलू को कोई नहीं ख़रीद रहा, मान लीजिए तीस रुपये किलो बिक रहा है, उसको कोई नहीं ख़रीद रहा है, तो माल निकालने के लिए भाई उसको सस्ता होना, कोई नहीं ले रहा तो बहुत ही सस्ता हो जाएगा, फिर और नीचे का भाव घटेगा। मान लीजिए उसकी डिमांड बढ़ गई और माल ही कम है या मिल ही नहीं रहा, तो अब माल कम रहेगा तो उसको महंगे में लोग बेचेंगे, वो चालीस रुपये का हो जाएगा, वो पचास रुपये पर किलो हो जाएगा, वो सौ रुपये पर किलो हो जाएगा। इस तरीके से यहाँ पे शेयर प्राइस घटता और बढ़ता है। तो डिमांड एंड सप्लाई के कारण ही जो है प्राइस ऊपर नीचे होता है, प्राइस होता है, अर्निंग की बात नहीं कर रहा। अर्निंग तो वो होती है जो कंपनी अपना प्रॉफिट कमाती है और वो जो है टोटल शेयर्स में जो है उनका रेशियो निकलता है, तो पर शेयर के हिसाब से Earning per share एक शेयर पे इतनी कमाई हो रही है, तो वो प्रॉफिट देखते हैं हम लोग। तो प्राइस से उसका कोई ताल्लुक नहीं था। हाँ, प्राइस से हम कंपेयर करते हैं, हो सकता है कुछ कंपनियां ऐसी होती हैं कि लोग महंगे पी पे भी खरीदते हैं, उनको लगता है कि नहीं ये कंपनी बहुत पोटेंशियल, इसकी बहुत सारी फैक्ट्रीज खुलने वाली हैं आने वाले समय में, फिर भी शेयर प्राइस महंगा लग रहा है कंपेयर टू जो उसकी अर्निंग है, तो उसकी जो अर्निंग है उसके हिसाब से अगर प्राइस बहुत महंगा, लेकिन फिर भी लोग भरोसा करते हैं। जैसे खासकर एफ एम सी जी की जो कंपनियां होती हैं जो बिस्किट्स वगैरह बनाती हैं, आई टी सी, ब्रिटानिया, उनका थोड़ा पी ज़्यादा होता है, लोग, लेकिन लोगों को उन पर भरोसा है कि ये कंपनी कमाती रहेंगी और ये इनका एक्सपेंशन चलता रहेगा, तो लोग खरीदते हैं, उस महंगे लेवल पे भी खरीदते हैं, महंगे पी पे भी खरीदते हैं। तो मोटा मोटा ओवरऑल यही कहने का तात्पर्य है। और अगर हम नीचे की तरफ आते हैं तो यहाँ पे आते हैं सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ है कंपनी की बेसिक चीज़ है फाइनेंशियल। फाइनेंशियल अगर आप देखना चाहते हैं, देखिए यहाँ पे इनके जो है रिजल्ट्स आए हुए हैं जो जून के भी आ चुके हैं और मार्च क्वार्टर के भी, दिसंबर अठारह क्वार्टर के भी, सितंबर अठारह। और यहाँ पे बैलेंस शीट पे अगर आप जाएंगे तो कर्जा कितना है, टोटल असेट्स कितनी है, यहाँ पे ये देख सकते हैं। अगर आपको और भी प्रॉफिट लॉस में देखना तो यहाँ पे देखिए क्लिक करेंगे क्वार्टर रिजल्ट्स डिटेल्स में आ जाएगी। अगर हम शेयर होल्डिंग पैटर्न पैटर्न जानना चाहते हैं इसी मनी कंट्रोल की साइट पे, अब यहाँ पे हम देख सकते हैं कि म्यूचुअल फंड्स की होल्डिंग किस प्रकार की है। तो टाटा इक्विटी पी फंड है, यहाँ पे आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल बैलेंस्ड फंड है, फ्रैंकलिन, इस तरीके से और भी देख सकते हैं कौन-कौन सी इंश्योरेंस कंपनी या म्यूचुअल फंड्स कंपनीज हैं। और यहाँ पे शेयर होल्डिंग में आप देख सकते हैं कि जो प्रमोटर्स हैं उनके पास 45% की होल्डिंग है और बाकी की जो है पब्लिक और यानी F I Is, foreign institutional investors और डी I Is हैं। और अगर आप देखें कि किसी ने शेयर गिरवित नहीं रखे हमारे जो <clears throat> सॉरी प्रमोटर्स हैं, तो शेयर प्लेस्ड बाय प्रमोटर्स भी आप चेक कर सकते हैं, क्योंकि अगर शेयर गिरवी है थोड़ा कंपनी के लिए झटके वाली बात होती है, निवेशकों के लिए भी अच्छा नहीं होता कि भाई आप शेयर कंपनी के गिरवी हैं, इसका मतलब आपने और प्लेस्ड यहाँ पे दिखा रहा है शेयर प्लेस्ड और अदरवाइज, हाँ यहाँ पे number of total share held 9.81 share placed, यहाँ पे इतने शेयर जो है यहाँ पे प्लेसिंग दिखा रहे हैं, प्लेस्ड है यहाँ पे कुछ शेयर्स यहाँ पे प्लेस्ड की और होल्डिंग जो है हिंदुजा ऑटोमोटिव और हिंदुजा फाउंडर होल्डर प्रमोटर्स के पास जो है तीन प्रमोटर्स यहाँ पे हैं और जो ग्रुप है इनका, और यहाँ पे थोड़ा सा परसेंट टोटल परसेंटेज और शेयर हेल्ड 9.81% शेयर प्लेस्ड यहाँ पे शो हो रहा है। अब मान लीजिए कि इसके बाद फिर अगर आपको और भी कुछ देखना है कि बोनस कंपनी कैसा देती है, आ, साल का राइट्स कैसे देती है, राइट्स रेशियो होता है, स्प्लिट कितने हुए हैं, डिविडेंड्स किस प्रकार के देती है, तो अगर इन पे आप क्लिक करके ये सारी चीज़ें जान सकते हैं। तो अभी जो वीडियो मुझे मेरे ख्याल से कि आज रविवार है तो आप लोगों को ज़रूर पसंद आया। वो मुझे लगता है आज स्टॉक के बारे में बताने से हमने अच्छा एक उदाहरण लेके ashok leyland के का जो है आपको कंपनी को कैसे जाने, share market में कैसे बेसिक चीज़ें जाने, तो मुझे लगता है कि अब यहीं पे वीडियो वाइंड अप कर देना चाहिए। फिर भी अगर आपको कंपनीज़ के बारे में या अच्छी अच्छी कंपनीज़ के बारे में हम जनरली बताते हैं और कुछ कंपनियों से दूर रहें उनके बारे में भी बताते हैं। छोटी प्राइस का इसलिए नहीं बताते कि या तो अगर फंडामेंटली अच्छी नहीं होंगी तो फिर उस पर हम हाथ नहीं डालते, या फिर आ, उन पर बहुत कर्जा होगा, या फिर बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती, मैनेजमेंट अच्छा नहीं होगा, कोई स्कैम रहा होगा, तो भी उन कंपनियों के बारे में हम जनरली जानकारी नहीं देते और, और मेंशन कर देते हैं, बल्कि जो थंबनेल होता है। तो यहाँ पे हमारा वीडियोज़ हैं सारे। आशा है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। देखिए एक वीडियो में संपूर्ण ज्ञान share market के बारे में मैं क्या कोई भी नहीं बता सकता, ये अथाह समंदर है। बहुत सारी चीज़ें एक शेयर को लेने से पहले हमें चेक करनी पड़ती है, बहुत सारी return on capital employee, return on equity, उसके फाइनेंशियल रिजल्ट्स, उनके फ्यूचर की जो पोटेंशियल ग्रोथ है वो भी देखना पड़ता है कि कंपनी आगे भी काम करने वाली है कि नहीं वाली, अभी ऑटो सेक्टर में जान बाकी है कि नहीं बाकी, या तीन साल बाद चार साल बाद कैसा रहेगा। इस तरीके से हम कंपनी को एनालाइज करते हैं, रिसर्च करते हैं और फिर ही तब उसके बारे में, स्टॉक के बारे में हमें पूरी जानकारी, वो भी share market के बारे में कुछ भी फिक्स नहीं कह सकते कि ऊपर जाएगा नीचे जाएगा। जैसे कि PE ratio के हिसाब से अगर हम पूरा निफ्टी का ही ले लें तो अभी जो वर्तमान चल रहा है मेरे ख्याल से सत्ताईस से तीस के बीच में चल रहा है, उनतीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस, तीस, काफ़ी करेक्ट हो चुका है मार्केट तो। और जो मेरे ख्याल से दस से बारह साल में एक करेक्शन ऐसा आता है, चाहे वो कोई भी बहाना रहा हो, चाहे कोई भी कुछ रहा हो, कि वो बारह से पंद्रह के बीच में पी उसका चला जाता है। तो एग्जैक्ट मैं आंकड़े तो अभी नहीं दिखा सकता हूँ आपको, चाहे तो गूगल पे आप सर्च करके देख भी सकते हैं, वो तो बहुत ईजी है। गूगल पे आप मारेंगे निफ्टी फिफ्टी का PE ratio तो वो भी आ जाएगा। तो इस हिसाब से valuation हम कर सकते हैं कि हमें हाई पी पे लेना है या लो पी पे लेना है, या हमें कुछ दिन पेशेंस के साथ पैसे अपने निकाल के रखने हैं अपने पास, जब भी मार्केट काफ़ी गिरावट पे मिल रहा है हमें तब हमें बाइंग करनी चाहिए, या फिर जो ऑलरेडी माइक्रो कैप या स्मॉल कैप या मिड कैप कंपनियां टूट चुकी हैं, गिर चुकी हैं, कौन सी किस पी पे मिल रहा है, उनका valuation कैसा है, उस पर हम क्या ले सकते हैं। और ऐसा भी ज़रूरी नहीं है कि अगर पी कम है तो इसका मतलब कंपनी बहुत ही सस्ती मिल रही है, क्योंकि हो सकता है कि वो कंपनी कुछ अच्छा परफॉर्म ना कर रही हो तो भी लोग निवेशक उसको इन्वेस्ट नहीं करते, इस वजह से भी उनका पी कम रहता है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जानने वाली, तो ज़रूर आप हमारे वीडियोस देखते रहिए, देखते रहिए। और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया हमारा चैनल तो ज़रूर करें। आपके कोई सुझाव हों, कोई कमेंट्स हों तो आप ज़रूर कमेंट्स बॉक्स में बताएं। और इसी तरह के बीच बीच में जब मेरे पास समय मिला करेगा तो कुछ बेसिक जो share market का ज्ञान है फॉर beginners उनके बारे में बताया करूँगा। और थोड़ा सा मैं निकालता हूँ मैं इसके लिए, और कोशिश मेरी यही रहती है कि डेली एक वीडियो एटलीस्ट मैं पोस्ट करूँ अपने दोस्तों के लिए, फ्रेंड्स के लिए, और कंपनी अच्छी हो या किसी के रिजल्ट्स आए हो या कंपनी में कुछ अच्छी न्यूज़ आई हो कुछ किसी बड़ी कंपनी में। अब जैसे आईटी सेक्टर में भी काफ़ी गिरावट शुरू हो चुकी है, विप्रो का भी काफ़ी स्टॉक नीचे आ चुका है, और एसबीआई का भी काफ़ी नीचे आ चुका है, आईटीसी भी काफ़ी नीचे आ चुकी है। तो इस तरीके से कंपनियाँ, कंपनियों में काफ़ी करेक्शन आ चुका है। लेकिन और भी हमें देखना है पेशेंस के साथ कि कितने नीचे के लेवल तक जा सकती हैं। अभी क्या बॉटम अभी आ गया है जो मार्केट का है, चाहे निफ्टी फिफ्टी का लें या एनएससी का लें या बीएसई का लें, सेंसेक्स लें, वो देखना पड़ेगा उनकी पी क्या है। तो इस तरीके से आप अपना, अपनी रिसर्च एनालिसिस कर सकते हैं दोस्तों। तो चलिए मैं वीडियो यहीं पे वाइंड अप करता हूँ और मुझे आपके सुझावों का इंतज़ार रहेगा। Thank you, thank you for watching this video.